नमस्कार, स्वागत है आप सभी का ग्रैंड एशियन की खास पेशकश चुनावी सरगर्मी में। मिशन 2024 यानी लोकसभा चुनाव से कुछ महीने पहले होने वाले विधानसभा चुनाव भाजपा, कांग्रेस व अन्य दलों के लिए सेमीफाइनल की तरह होंगे। जो भाजपा और आईएनडीआई जो विपक्षी दलों का गठबंधन है, इसके बीच की लड़ाई की दिशा तय करेंगे। chattisgarh कांग्रेस शासित राज्य है, इसलिए भाजपा के लिए ये किसी बड़ी चुनौती से कम नहीं। भाजपा इस चुनाव में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के चेहरे को सामने रखकर चुनाव लड़ेगी, तो वहीं कांग्रेस अपनी गारंटियों और घोषणाओं की बदौलत जनता का भरोसा जीतने की कोशिश करेगी। इस चुनाव में एक बार फिर किसान, कर्मचारी, पुलिस, पेंशनर, संविदा कर्मी, एससी एसटी, युवा और महिलाएं चुनावी मुद्दा होंगे। इधर कांग्रेस पर हमले करने में भाजपा कोई कसर भी नहीं छोड़ रही है। भाजपा भ्रष्टाचार, धर्मांतरण, अनियमित संविदा कर्मी, कानून व्यवस्था, पीएससी घोटाला जैसे मुद्दों को लेकर आक्रामकता के साथ हर मोर्चे पर राज्य सरकार की घेराबंदी कर उसे मनोवैज्ञानिक दबाव में लाने के प्रयास में है। इंटरनेट मीडिया हो या फिर मैदानी मोर्चा, भाजपा के कार्यकर्ता जमीनी स्तर पर काम करते देखे जा रहे हैं। इस चुनावी कवायद का विश्लेषण करें तो पहले भाजपा बहुत कमजोर दिखाई पड़ रही थी, लेकिन परिवर्तन यात्रा निकालने के बाद वह आत्मविश्वास से भरी हुई है। आदर्श आचार संहिता लगने से पहले दोनों दलों में बराबरी की टक्कर तो है ही, दोनों ही लोकप्रियता में भी शेयर मार्केट की तरह उछाल और गिरावट देखने को मिल रही है। राजनीतिक प्रेक्षकों की माने तो कभी भाजपा का सेंसेक्स टॉप पर दिखाई देता है तो कभी कांग्रेस का। सूत्रों की माने तो आचार संहिता लगने से पहले भूपेश के तर्कस से कई चुनावी तीर निकल सकते हैं। बात करते हैं कांग्रेस विधायकों के प्रति कुछ क्षेत्रों में एंटी इनकम्बेंसी देखते हुए कांग्रेस को टिकट वितरण में परिवर्तन को तवज्जो देना होगा, नहीं तो विधायकों के बीच विरुद्ध जनता का रुझान नुकसान पहुंचाएगा। कुछ मंत्रियों के प्रति क्षेत्र में नाराजगी देखी जाती है। भाजपा इसका लाभ लेते हुए मजबूत प्रत्याशी देने की तैयारियों में है। कांग्रेस के अध्यक्ष का अनुभव नया है, इससे नेताओं के साथ चुनावी समन्वय बनाना बड़ी चुनौती से कम नहीं। दोनों ही पार्टियां मतदाताओं को साधने के लिए रेवड़ियां बांटने में तैयारी कर रही है। एससी एसटी वर्ग के मतदाताओं को साधने में दोनों दलों ने ताकत भी झोंक डाली है। दोनों दल सर्वे कर जनता की नब्ज टटोलने के बाद टिकट देने की तैयारियों में हैं। टिकट वितरण के बाद बगावत से निपटने की भी योजना बनाई जाएगी। अब अगर नजर डालें durg जिले की विधानसभा सीटों पर तो 2018 की विधानसभा चुनाव में durg जिले की जनता ने कांग्रेस पार्टी पर भरोसा जताया था, जिसके परिणाम स्वरूप जिले की छह विधानसभा सीटों में से कांग्रेस के खाते में पांच सीटें आई थी।
वहीं एकमात्र सीट वैशाली नगर विधानसभा सीट को भाजपा के सिटिंग विधायक विद्यारतन भसीन ने जीतकर भाजपा की लाज बचाई थी। कुछ माह पहले ही उनके निधन हो जाने के बाद इस विधानसभा से भाजपा के साथ ही कांग्रेस के दावेदारों की होड़ मची हुई है। हर कार्यकर्ता अपने आप को टिकट का दावेदार बताते हुए अपनी रणनीतियां बनाते देखा जा रहा है। कम बेश यही हालत durg जिले के durg शहर, durg ग्रामीण, अहिवारा और bhilai नगर विधानसभा का भी देखा जा रहा है। bhilai नगर विधानसभा से कांग्रेस के दिग्गज नेता और पूर्व मंत्री बदरुद्दीन कुरैशी ने टिकट की मांग कर डाली तो सिटिंग विधायक देवेंद्र यादव की धड़कनें बढ़ गई है। वहीं durg शहर विधानसभा से कांग्रेस के कई दिग्गजों ने टिकट की दावेदारी कर वर्तमान विधायक अरुण वोरा की नींदें उड़ाकर रख डाली है। बहरहाल दोनों ही राष्ट्रीय दलों द्वारा पूरे नब्बे विधानसभाओं के प्रत्याशियों की अधिकृत घोषणा अभी तक नहीं हो पाई है, जिससे वर्तमान मंत्री, वर्तमान विधायकों सहित टिकट के दावेदार अपनी दावेदारी को सुनिश्चित करने एड़ी चोटी का जोर लगाते हुए प्रदेश सहित दिल्ली तक दौड़ लगा रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी ने लगभग एक माह पहले अपने 21 प्रत्याशियों की घोषणा कर कांग्रेस से आगे निकलते हुए राजनीति पंडितों को चौंका दिया था, लेकिन कई विधानसभाओं में घोषित प्रत्याशियों का हो रहे विरोध को देखते हुए भाजपा का केंद्रीय नेतृत्व काफी फूंक फूंक कर कदम बढ़ा रहा है। वहीं कांग्रेस अभी भी उहापोह की स्थिति में है। प्रदेश कांग्रेस कमेटी व चुनाव कमेटी की लगातार हो रही बैठकों के बाद भी कांग्रेस के दावेदार अपनी टिकट को लेकर सशंकित नजर आ रहे हैं, जिससे दावेदारों सहित उनके समर्थकों में बेचैनी देखी जा रही है। ऐसे में टिकट वितरण हो जाने के बाद दोनों राष्ट्रीय दलों के नेतृत्व को बगावत के सुर का भी सामना करना पड़ सकता है, जो पार्टी के लिए कहीं न कहीं नुकसानदायक होगा। तो चुनावी सरगर्मी फिलहाल इतना ही। बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए ग्रैंड ACN news. नमस्कार।